दोस्तों, हर व्यक्ति को आज के समय में पैसों की ज़रूरत पड़ती है। बिना पैसों के आजकल कोई भी काम नहीं होता है। ऐसे में जो व्यक्ति गरीब होता है, वह अपने आप को बहुत ही कमज़ोर महसूस करता है। वह पैसा कमाने के लिए दिन रात मेहनत तो करता है, लेकिन वह सफल नहीं हो पाता है। वह अपनी गरीबी के लिए किस्मत को कोसता रहता है। ऐसे में वह बस यही चाहता है कि कहीं से किसी ऐसे उपाय के बारे में पता चल जाए जिससे कि वह कम समय में ही धनवान बन जाए और उसकी सारी समस्याएं दूर हो जाएं। दोस्तों, vastushastra में कई ऐसे तरीकों के बारे में बताया गया है जिसको करने से धनवान बना जा सकता है और आप अपनी आर्थिक तंगी से छुटकारा पा सकते हैं। केवल यही नहीं, आपकी तिजोरी भी धन से भर जाएगी। ऐसे में आज हम आपको एक ऐसे उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं जो सच में आपकी आर्थिक समस्या को पल भर में दूर कर सकता है। दोस्तों, vastushastra के अनुसार आप हर रात को तीन से पाँच के बीच में उठकर घर के उस स्थान पर जाएं जहां पर खुले आसमान को देख सकते हों। फिर खुले आसमान में पहुंचने के बाद आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं। बैठने के लिए आप लाल रंग का शुद्ध आसन ले लें। अब दोस्तों, हाथ जोड़कर माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए उनसे प्रार्थना करें। माँ लक्ष्मी को अपनी आर्थिक समस्या के बारे में बताएं। प्रार्थना करने के पश्चात दोनों हाथों को नीचे करके हथेलियों को अपने मुंह पर फेरें। यकीन मानिए, ऐसा करने से माँ लक्ष्मी आपकी पुकार जल्दी सुनती हैं और कुछ ही दिन में देखते ही देखते आपकी आर्थिक समस्या दूर होने लगती है। भाग्य आपका साथ देने लगता है। आपके सभी बिगड़े काम बनने लगते हैं। आपको बता दें कि इस उपाय को करने के साथ साथ आपको अपने घर के मंदिर में भी थोड़ा सा बदलाव करना चाहिए। माँ लक्ष्मी का निवास उत्तर दिशा में होता है, इसलिए अपने घर के मंदिर में माँ लक्ष्मी की मूर्ति या चित्र को उत्तर दिशा की तरफ स्थापित करें। ऐसा करने से घर की उत्तर दिशा सक्रिय हो जाएगी और घर में धन आगमन होने लगेगा और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आपके ऊपर बनी रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो में जय माँ लक्ष्मी और जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।